मैं पूरे वर्ल्ड में देख रहा हूं कि कहां पे SOLAR PANEL जो है ना, सेल से लेके, यानी सेल में जो रॉ मटेरियल यूज होता है वहां से लेके पूरा पैनल बनने तक की जर्नी तय करता है। तो देखिए, इसको करने में, इसको पता करने में तो काफ़ी समय लग जाएगा, लेकिन हम देखेंगे कि भारतवर्ष में, जी हाँ, यहाँ पे India में जो SOLAR PANEL बनता है वो एक्चुअल में सेल बनाने वाली कंपनी कौन सी है और कौन सी कंपनी है जो यहाँ पे नंबर वन बोलती है लेकिन SOLAR PANEL जो है अपना नहीं बनाती है। तो चलिए पूरे डिटेल में जानेंगे इस वीडियो में। थोड़ा सा अभी वर्ल्ड को बाद में सर्च करेंगे और यहाँ पे जब इस डेटा को गवर्नमेंट भी सर्टिफाई करती है, गवर्नमेंट भी अप्रूव करती है, तब पूरा मजा आ जाता है। तो पूरे डिटेल में बताऊंगा इस वीडियो में। तो वीडियो को पहले से ही लाइक कर दीजिए, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आरंभ करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि SOLAR PANEL का जो जर्नी है ना, आप सीधा पैनल देखते हैं लेकिन इसके पीछे का जो मैकेनिज्म है वो काफ़ी दिलचस्प है। यानी SOLAR PANEL बनने की जो जर्नी है उसमें आ, आप यूं बताइए कि इसमें सेमीकंडक्टर यूज होता है, जर्मेनियम और सिलिकॉन, समझ रहे हैं। और जब जर्मे, जर्मेनियम तो ज़्यादा यूज नहीं होता है लेकिन सिलिकॉन इसमें ज़्यादातर यूज होता है। तो देखिए ये जो आ, SOLAR PANEL बनने की जर्नी है ना, इसमें इनगॉट से लेके पूरा पैनल बनने तक की जर्नी होती है। तो अभी के समय में कौन सी ऐसी कंपनी है जो सेल भी बनाती है और अपना SOLAR PANEL भी बनाती है? तो गिने चुने चार पांच कंपनी है। जी हाँ, गिने चुने चार पांच कंपनी है। और ये जो पूरा भारत में आ और यूट्यूब पे आके बाकी सारे प्लेटफॉर्म पे आके जोर से डंका बजा के बोलते हैं कि मेरा पैनल सबसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का है, सबसे लेटेस्ट है, मैं पूरा पैनल बनाता हूं, तो उसके झांसे में आप मत आइएगा। और क्योंकि ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये गवर्नमेंट भी अप्रूव कर रही है, तब तो आपको भरोसा होगा ना। और यहीं पे कोई जूम सोलर, कोई गूम सोलर, कोई सुन सोलर वाला जो आ जाता है और वो बोलता है, उसके झांसे में बिल्कुल भी नहीं आने का। जी हाँ, बिल्कुल भी नहीं आने का। और ये मैं इतना बोल रहा हूँ, अब आप बोलेंगे कि कैसे, कोई एविडेंस है या नहीं है तुम्हारे पास, क्यों ऐसे बोल रहे हो? तो मैं आपको एविडेंस के साथ ही दिखाता हूँ। और यहाँ पे जब मैं एविडेंस दिखाऊंगा और ये गवर्नमेंट का सर्टिफाई किया हुआ एविडेंस है, फिर तो आपको पूरा पता चल जाएगा, पूरा पर्दाफाश हो ही जाएगा ना। और फिर जो भी कंपनी दावा करती है उसके दावों पे आपको एक रिवर्स के चेकआउट करना है कि ये पैनल जो है किस तरीके से मेरे पास आ रहा है, ठीक है। तो ये एक तरह से एम्पावर करने का नॉलेज है और जो मैं आपको दे रहा हूं भाई, दे रहा हूं। और फिर आप खुद ही निर्णय करो, खुद ही सोचो कि किस तरीके से मुझे SOLAR PANEL जो है और किस कंपनी से लेना है। तो चलिए यहाँ पे मैंने क्या किया है, जो गवर्नमेंट ने अभी ऑफिशियली एक डॉक्यूमेंट भेजा है सोलर पैन, SOLAR PANEL का सेल मैन्युफैक्चरिंग का लिस्ट बना के भेजा है, उस लिस्ट को मैं यहाँ पे शो कर रहा हूँ। और ये जहाँ से लिया हूँ उसका सोर्स भी आपको बताऊंगा इसको बताने के बाद, और तब जाके आप भी वेरीफाई कर लेना और कौन-कौन सी कंपनी है उसके बारे में पूरा रिसर्च कर लेना। तो यहाँ पे आप पूरा स्क्रीन पे देख रहे होंगे जिसमें list of solar PV cell manufacturer का डिटेल्स आ रहा है। अब इसमें देखिए वो 1 2 3 4 5 कंपनी आ रही है, ओनली 5 कंपनी आ रही है। और अभी के समय में SOLAR PANEL का कितना सारा कंपनी है, जो कि सेल बनाने वाली जो कंपनी है सिर्फ यही 5 है, ठीक है। तो यही 5 है। अब इसमें आते हैं कि नंबर 1 पे कौन सी कंपनी है। नंबर 1 पे लिस्ट दिया हुआ है। नंबर 1 बताने का मतलब ये नहीं कि नंबर 1 में सबसे ऊपर है तो वो बहुत बड़े कैपेसिटी में है। अभी नंबर 1 पे जिसने, अ, अप्लाई किया है या ज़्यादा उसका मैन्युफैक्चरिंग भी है वो हम बता सकते हैं टाटा सोलर। और इसका डेटा आएगा ना तो उसमें आपको बताएंगे कि किसकी कैपेसिटी कितनी है। तो देखिए Tata solar power system limited, जी हाँ, इसके 2 यूनिट है, यानी एक बेंगलुरु में यूनिट है और एक जो है तमिलनाडु में है, और दोनों यूनिट पे SOLAR PANEL सेल मैन्युफैक्चरिंग होती है। तो टाटा सोलर पावर याद रखना, टाटा सोलर पावर सेल से लेके पूरा पैनल तक भारतवर्ष में बनाती है, मेक इन India प्रोडक्ट कोई एक्चुअल में है तो वो टाटा सोलर का SOLAR PANEL है। सेकेंड नंबर पे क्या है, मुंद्रा solar energy लिमिटेड। और मुंद्रा solar energy लिमिटेड जब मैं आपको बता रहा हूं तो ये अडानी ग्रुप की कंपनी है जो, अ, SOLAR PANEL का सेल भी मैन्युफैक्चरिंग करती है। और इसका भी पूरा यूनिट का एड्रेस दिया हुआ है जहां पे जाके आप वेरीफाई कर सकते हो कि इसका SOLAR PANEL का जो सेल बन रहा है वो किस तरीके से बन रहा है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो survey number 180, uh, care of Mundra solar techno park private limited, electronics manufacturing cluster, यानी पूरा सोलर, अ, अ, अपने यूनिट जहाँ पे सोलर सेल बनता है ना, सोलर पीवी सेल, उसका पूरा डिटेल दिया हुआ है। और ये कच्छ गुजरात में है, अ, पिन कोड भी दिया हुआ है और एड्रेस डिटेल में आप चेकआउट कर सकते हो, जो कि मैं यहाँ पे जूम आउट करके आपको शो कर रहा हूँ। और इसमें आप पूरा ही जाके वहाँ पे तहकीकात कर सकते हैं। ये अडानी ग्रुप की कंपनी है जो सोलर सेल भारतवर्ष में ही बनाती है, India में बनाती है, और तब जाके ये पूरा मेक इन भारत प्रोडक्ट हमारे solar panel, अ, SOLAR PANEL System में लगता है। थर्ड नंबर पे कौन सी कंपनी है तो आपको बताना चाहूँगा premium energy, premier energy photovoltaic private limited. जी हाँ, इसके भी eight B one and eight B two Maheshwaram Mandalam रंग, रंग रेड्डी डिस्ट्रिक्ट तेलंगाना में इसका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, पीवी सेल बनाने का यूनिट है। और यहाँ पे यदि कोई और भी इंक्वायरी आपको करना है तो यहाँ पे मेल आईडी भी दिया हुआ है। फोर्थ नंबर पे जुपिटर इंटरनेशनल लिमिटेड है। जी हाँ, ये भी कंपनी है और ये कहाँ बनाती है आपको बताना चाहूँगा कि बद्दी डिस्ट्रिक्ट में, डिस्ट्रिक्ट सोलन है और ये बद्दी तहसील है और हिमाचल प्रदेश में इसका यूनिट है जहाँ पे सोलर पीवी सेल बनाया जाता है। और ये कंपनी कौन सी है? जुपिटर इंटरनेशनल लिमिटेड है और इसका भी ईमेल आईडी भी गिवन है यहाँ पे। अब फिफ्थ नंबर पे कौन सी कंपनी है तो आपको बताना चाहूँगा वेबसोल एनर्जी सिस्टम लिमिटेड। जी हाँ, Websol energy system limited Fatla special SEZ में सेक्टर टू परगना साउथ वेस्ट बंगाल में इसका पीवी सेल मैन्युफैक्चरिंग का यूनिट्स है। ठीक है, तो यहाँ पे गिनी चुनी सिर्फ और सिर्फ पांच कंपनी है, यानी टाटा सोलर पावर, मुंद्रा जो कि अडानी का कंपनी है, प्रीमियम प्रीमियर एनर्जीज है, जुपिटर इंटरनेशनल है और फिफ्थ नंबर पे वेबसोल एनर्जी सिस्टम लिमिटेड है। यानी ये गिना चुना पांच कंपनी है जो पूरा पीवी सेल जो मैन्युफैक्चरिंग है, यानी SOLAR PANEL का जो एक्चुअल सेल यहीं पे बन रही है, यहीं पांच कंपनी पे बन रही है और तब जाके बाकी सारे SOLAR PANEL System जो मेक इन भारत प्रोडक्ट बताते हैं आ, वो एक्चुअल में मेक इन भारत नहीं है, सेल बाहर से मंगाते हैं और यहाँ पे इंस्टॉलेशन या एक तरह से बोल सकते हैं असेंबली यूनिट उन्होंने लगाया हुआ है और असेंबल करके वो आपके यहाँ पे पहुँचा देते हैं। तो एक्चुअल में ये पांच ही कंपनी है जो सोलर पीवी सेल भी यहाँ पे बना रही है और SOLAR PANEL भी बना के आपके घर तक पहुंचा रही है। तो देखिए क्लियर हो गया ना। अभी के समय में यदि कोई और भी कंपनी आपको बोलती है ना कि मेरा SOLAR PANEL जो है मेक इन भारत है, मेरा SOLAR PANEL नंबर वन है, तो नंबर वन और नंबर यहीं पे बनाती है वाली बात से पहले ये पांच कंपनी को चेकआउट कर लेना और फिर जाके अपना निर्णय लेना। तो अभी मैं जो टॉप थ्री टॉप फोर कंपनी भी आपको बताता हूं जिसका कि बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है SOLAR PANEL मैन्युफैक्चरिंग में, वो कौन है? वो Waaree एनर्जीज है, अडानी है, विक्रम सोलर है और वो कहीं ना कहीं इसी सारी कंपनियों से लिंक है और सेल्स भी वहीं से लेती है। और बाकी कंपनी जो नॉन डीसीआर पैनल बनाती है वो बाहर से भी सेल मंगाती है। तो यहाँ से यदि कोई सेल परचेज करके SOLAR PANEL बनाता है ना, तब जाके वो डीसीआर SOLAR PANEL होता है। जी हाँ, ये जो सेल यहाँ पे बन रहा है और इसी सेल की मदद से जो भी SOLAR PANEL बनता है वो डीसीआर SOLAR PANEL बन कहलाता है, क्योंकि डीसीआर का सिंपल मतलब है डोमेस्टिक कंटेंट रिक्वायर्ड। तो आज के समय में पूरा। और ये जो डेटा है ये कहाँ से आया है वो भी मैं बताता हूँ आपको। इसको सर्च करने के लिए सीधा कहाँ जाना है, P M Surya Ghar dot G O V dot in पे जाना है। और जैसे ही आप उस पे जाएंगे तो तीन अपडेट की लाइन चलती रहती है, तो सबसे पहले अपडेट पे क्लिक कर लेना। और जैसे ही पहले अपडेट पे क्लिक करोगे तो वहाँ पे पीवी सेल का कौन-कौन सी कंपनी है वहाँ पे पूरी लिस्ट खुल के आ जाएगी और वहाँ से आप ये चेकआउट भी कर पाएंगे। तो यही सोर्स था जहाँ पे आप पूरी तरीके से गाइडलाइन भी चेकआउट कर सकते हैं पीएम सूर्य घर का, और पीवी सेल जो इंडियन गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड है वो भी पता कर सकते हैं। तो देखिए पूरा डिटेल में खोल के पर्दाफाश हो चुका है कि कौन भाई असली है और कौन नकली है। तो ये पूरा भारतवर्ष, पूरा वर्ल्ड देखने की ज़रूरत नहीं है आपको, आप अभी ही पता कर सकते हैं कि आपका पीवी जो SOLAR PANEL आता है वो कौन सा मेक इन भारत है और कौन सा मेक इन फॉरेन है। ठीक है ना, पता चल गया ना। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले। और भारत में बनने वाली SOLAR PANEL मैंने डिटेल में बताया है। तो चलिए वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।